नमस्कार आप देख रहे हैं दर्शनी उज मैं हूँ दिव्यांसू बिहार के दोनों सद्मनों में बवाल हो रहा है विपक्ष का जोड़दार हंगामा देखने को मिल रहा है और अभी जो इस्तिती है विधान सभा में विधान सभा द्यक्ष के बार विपक्ष के विधायक बैट गए हैं धरने पर उनका आरोप है कि उन्हें सदन में बोलने नहीं दिया गया इसके अलावा बिहार को विशेश राज्य का दर्जा जो संभिधान के अनुसूची में डालना है आरक्षन के दायरे को जो बढ़ाया है विहार सरकार ने जिस पर पटना आयकोट ने रोक लगा दी है उसे संभिधान की नवी अनुसूची में डालना केंद्र द्वारा और संजीव हंस संजीव हंस जो नितीज के काफी खास अधिकारी माने जाते हैं उर्जा विभाग के प्रधान सचिव हैं उनके उपर एडी की रेड पड़ी है और उससे पहले उन पर एक और आरोप है एक महिला ने उन पर रेप का आरोप लगाया है तो उसको लेकर भी विपक्ष काफी हम संजीव हंस मीडिया के सामने घेरा गए थे उस वक्त कुछ उन्होंने नहीं कहा था इसके बाद उर्जा विभाग के मंत्री ने सफाई दी उन्होंने कहा कि जब अभी तो आरोप लगा है जब सजा मतलब जब सिद्ध हो जाएगा उन पर आरोप तब उनसे कहा जाएगा कि आप अपना पद छोड़ दीजिए अभी नहीं कह सकते तो ये तवाम मुद्धे हैं जिस पर काफी बवाल हो रहा है खबर ये भी थी कि तजस्वी यादव जो की विदेश में हैं इस वक्त वो पटना लोटेंगे और सीधे विधान सभा जाएंगे और वहां पर विधान हो विधान परिशद हो आएक और बात बता दूँ विधान परिशद में जो आरजेडी मलसी हैं सुनिल सिंग उन पर कारवाई की बात कही जा रही है उनका उनकी जो सदसता है वो रद की जा सकती है क्योंकि नितीश पर उन्होंने आपत्ति जनक टिपनी की थी उसको लेकर उन पर कारवाई हो सकती है लेकिन विधान सभा का जो हाल है आप देख सकते हैं कुछ नेता भी हैं जिन्होंने कहा है कि वो इस तरह के का धरना क्यों दे रहे हैं उनकी क्या मांग है सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं विपक्ष के विधायक इसमें कॉंग्रेस के भी विधायक है RJD के भी हैं लेफ्ट के भी हैं सुन लिजे क्या कुछ कह रहे हैं आज आज शिक्षा पर कटावती बजट पेश किया गया मानिय शिक्षा मंत्री के द्वारा पूरा विपक्ष ये उसमें पार्टिसिपेट कर रहा था और पहले इस पीकर ने भीपक्ष की तरप से पहले इस का निया अपनी बात रखी उसके बाद उसी बीच में दूसरे इस पीकर को दूसरेे कर ने कि बारी जब आई इस बीच में पार्लेमेंट्री मिनिस्टर विजय जी खड़े हो गए और उन्होंने कुछ अपनी बाते रखी इमेडियेटली चुके उन्होंने ऐसी बाते कही थी तो जिसका जवाब हमको देना अवश्रक था वो हमने का 30 सेकंड मांगा हमने इस्पीकर महोद की हैसे स्पेशल स्टेटेस के मामले में हो जो एकॉनोमी पैकेज उसके मामले में हो मैं तो कागज लेके आये था कि 2015 में जो इस बिहार को देने का जुझझञा पकड़ाया गया था उस जुझञा का पेपर में उनके सामने थमाने वाला था कि किस तरह से ये सरकार जूट है एक लाग 25 कोड़ 25 जाद 3 कोड़ का बजट 2015 में परदान मंद्दी का कार्याले का यह है इसमें बहुत सारा आइटम्स हैं जिसमें के काम होना था बिहार में मैं यह दर्शाना चाहता था कि बिहार के पैकेज के नाम पर किस तरह से चलावा होता है सिफ इसकिल डिवलप्मेंट यूश्टी बननी थी यह पंद्रह सो कोड़ो रुपया आता था ताके इनका परदा फास हो सके कि जो यूपिया की गवर्मेंट थे उसने क्या कि हमकिया और उन्होंने कटास किया था हमारे इंडिय हैं हम लोग गौहार लगाते रहे हम लोग बार-बार कहते रहे कि एक मिनट का समय दे दिया जा क्यूंकि जब विजय जी ने इंटर्वीन किया और ऐसा सवाल किया जिसका जवाब देना आवश्यक था क्यूंकि वह देश और दुनिया को वरगलाने वाली बात थी दिख भर सवाल लेकर के अब हम लोग ने वाकाउट किया और उन्होंने उसको चारवे तक अस्थागित किया है यह बात प्लेश के माध्यम से बताना चाहते हैं कि देख लिजिए कि बिहार में क्या हो रहा है अब हमारे दूसरे पार्टी के साथ है कि मैं संसत में भी रहा हूं वहां नहीं कभी मनमुहन सिंग जी बोलते थे तो आडवानी जी यह लिए खड़े हो जाते हैं तो मनमुहन सिंग बैठ जाया करते थे उनकी बात सुनी जाती थी सदन के द्वारा और स्पीकर से लेकर पूरा सदन उनका सम्मान करता था लेकिन यहां मैं देख रहा हूं पिछले क मों पर्ता है विक्ति के प्रोला यह जंता के विचारों का संगम है जहां जनता से भोट लेकर लोग आये हैं हर निम्बर को अधिकार है अपनी बातों के रखने का बिलकुल डिसिप्लिन होना चाहिए लेकिन उस डिसिप्लिन का पालन एक तरफा किया जा रहा है जो एक तरफ सत्या पक्ष के लोगों को कुछ भी बोलने के लिए और कभी भी माइक को बन रखायाता है उनको इजाज़त नहीं जाती है इस बात का हम पूरी तलब पुर्जोर भी रोज करते हैं और हम चाहते हैं कि संसद्य परंपरा के नुसारा सदन चले आ नहीं तो विपक्ष एक जूट है इस भी सहपर और अंत अंत तक लड़ेगा जब तक इसमे अध्यक्ष ने विपक्ष के लोगों को बोलने दिया हमने कई बार कार्ज अस्थगन प्रस्ताव विपक्ष के लोगों ने लाया बिहार को विशेश राज का दरजा को ले करके लाया उस पर एक सब्द न बोलने दिया और नहीं उसको परने का प्रोवीजन है वैवस्ता है कि कम से कब परने दिया जाता है नहीं किरने दिया फिर दूसरे दिन हम लोगों ने आरक्षन के मुद्दे को नौमी अनुसुची में डालने की मांग को लेकर तमाम विपक्त के लोगों ने कार्जस्थखन लाया उस पर लगातार हम लोग चिलाते रह गये हाउस को एड़ के लोग चिलाते रहे कि हमको एक मौका दे दीजिए एक मिनट पढ़ने का मौका दे दीजिए लेकिन नहीं दिया गया और आज भी जिस तरह से सत्ता पक्स के लोग जब चाहते हैं जो मंतरी खड़ा हो करके इंटर्वेन कर रहा है और विपक्स के सीनियर लीडर अगर लीडर है शकील आमसाब उन्होंने कहा कि एक मिनट इसका जवाब देना चाहते हैं उन्होंने नहीं दिया मौका अलोक महता जी बार-बार खड़े हुए कि सीनियर लीडर है कॉंग्रेस के नेता है जब आपने सत्ता पक्स के लोगों को बिना इजाजत के खड़े हो करके बोलने का मौका दे दिया तो इनको भी आप मौका दीजिये लगातार इनके बोलने पड़ भी वो मौका नहीं दिये फिर भाई महबूब आलम साहब भी जाकर के बेल तक चले गए बेल पर जाकर अनुरोज किये कि एक सेकेंड का मौका दिया जाए इस तरह से विधान सभा को नहीं च ताना शाही रवईया अपना रहे हैं जिसको हम तमाम विपाक्ष के लोग गडबंधन के लोग इस ताना शाही रवईये को बरदास्त नहीं करेंगे या लोग तंत्र का गला घोटने जैसा है इसलिए वहां पढ़ हंगामा हुआ हम लोग चिलाते रहें बोलते रहें कि एक बरदास्त से बाहर है इसलिए हम लोगों ने वहां पढ़ हंगामा किया और सदन को बाइक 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 अग्जॉंड करना पड़ा उनको अब बाकी हमारे साथी मावूब भाई भी बोलेंगे आवलोक में देखिए बिहार बिधानसवा के सदन के अंदर लोग ता ने ज्लोंही बोलना शुरू कर दिया और बोलने के कुछ ही कि दो थिनमेंट के बार कि मानेरिया संसेतिय मंतरी जो अबिजय उक्रमार चोध्री जी ने हस्त ठीव किया और हस्त ठेव के जरिये हमारे जो अडिय हिस और हम पर ऑल इंडिया केृता है राहुल गांदी उस पर कटाज किया जब उन पर कटाज किया यह परंपरा है जो कोई अनाधिकार अध्याज की मर्जी के बगएर खरा हो करके हम पर इल्याम लगाता है कटाज करता है तो हमें भी जवाब देने का हाक है और यह परंपरागत नियम है हमें मिलता हर वक्त मिलता है लेकिन इस वक्त आज ये चार दिन से ये इस पीकर एक दम ताना शाही रवाई आपना गई हम लोग का गला घोट रहा है लोग तंत्र का गला घोट रहा है हम तो कहना चाहते हैं बाद करना चाहते थे special category status of state अलग चीज़ है package अलग चीज़ है special category status of state के बावजूद भी package मिल सकता है मारिया मुक्हमंदरी जी आपने गुमराह क्या है आप समर्पन कर चुके हैं आपने बायर पकर लिया परदान मंतरी का आपने नोकर शाहों का पर पकर रहे हैं इसके बावजुद भी बिहार को कोई लाब नहीं मिल रहा है बिहार की जनता अपना जमीर नहीं बेची है आपने अपना जमीर बेची दिया है सिर्फ कुर्शी के लिए और आपको RSS की मदद मिल रही है इसका जवाब आपको मिलेगा बिहार की जनता के सामने आज बजट का जो तयारी हमारी थी बजट का जो हमारा तस्वीर था जो आपको जातिया करना हुई उन पर जो कुछ रखना था इन तमाम चीजों को सुनने का माददा उनके अंदर में नहीं है इसलिए अध्याच महुदाई के माद्यम से सदन की गरिमा को हनन किया गया इससे कि पहले भी पर्थम सत्र में हम लोग एक बात नहीं सुने गई और हम लोगों ने सदन के अंदर पैरलल सदन चलाया और पैरलल सदन चलाने के बावजुद्धी अध्याच के सामने कुरसी पर कुरसी बैटके लेकिन फुने उसने भी आगरहने किया ये सदन का अबमान नहीं था ये ताना शाह स्पीकर का अपमान था उनको आगरा करना था हम लोग से रिक्वेस्ट करनी थी कि परालल सदन आप अंदर में मत चलाएए आपकी बात सुनी जाएगी बास में बजट में रखेंगे लेकिन उन्होंने रखा नहीं ऐसी हालत में हम लोग बिहार की जनत अपरात का खत्मा नहीं होगा तब तक हम यह सवाल उठाते रहेंगे और बड़े आंदोलन की तैयार हम करते रहें तो जैसा कि आपने सुना विपक्ष का आरोप है कि उन्हें सदन में बोलने नहीं दिया गया और विपक्ष पिछले तीन दिन से हमलावर है और बिहार को व खड़े होकर जवाब दिया था विपक्ष के विधायकों को लेकिन ये विवाद थमने का नाम नहीं दे रहा है और बढ़ता ही जा रहा है जिससे बिहार का सियासी पारा काफी चड़ गया है फिलाल के लिए इतना ही तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे बने रहें द आर श्नियों के साथ